खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद से है, जहां पर सड़क हादसे में एक युवक की बीती रात इलाज के दौरान मौत हो गई। आज दोपहर बाद जब मृतक युवक का शव पोस्टमार्टम से उसके घर पहुंचा तो चारों ओर चीख पुकार मच गई। अंतिम दर्शन के लिए पूरे गांव के लोग इकट्ठा हो गए। लगभग आधे घंटे के अंदर ही युवक का युवक का अंतिम संस्कार कर दिया गया। मिली जानकारी के अनुसार बीती रात इकौना इलाके के कंजड़वा निवासी इंद्रराज यादव पुत्र चेतराम यादव अपने रिश्तेदारी में किसी मांगलिक कार्यक्रम में शिरकत करने जा रहे थे। इंद्रराज यादव बाइक से बीरपुर से खरगूपुर जाने के लिए निकले ही थे कि बीरपुर चौराहे से लगभग 100 मीटर आगे जाने पर एक कंपाइन मशीन ने उन्हें टक्कर मार दी, जिससे इंद्रराज को काफ़ी चोटें आ गईं। हादसे में इंद्रराज यादव की आंत फट गई व अंदर ही अंदर उन्हें ब्लीडिंग होने लगी, जिसके चलते इकौना के डॉक्टरों ने आनन फानन उनकी स्थिति गंभीर बताते हुए जिला अस्पताल bahraich के लिए रेफर कर दिया। बीती रात लगभग 11 बजे उन्हें एम्बुलेंस से इकौना के सरकारी अस्पताल से जिला अस्पताल bahraich रेफर किया गया, जहां पर उपचार के दौरान इंद्रराज यादव की मौत हो गई। मौत की सूचना जैसे ही परिवार वालों को मिली, परिवार में कोहराम पसर गया। आज सुबह सवेरे से ही उनके घर पर लोगों का तांता लगा रहा। आखिरकार दोपहर बाद उनका शव घर पहुंचा, जिसके बाद चारों तरफ चीख पुकार मच गई। आनन फानन उनके शव का अंतिम संस्कार किया गया। इकौना इलाके के कंजड़वा की ये तस्वीरें हैं, जहां पर 35 वर्षीय इंद्रराज यादव का शव पहुंचा, जिसके पश्चात आनन फानन में उनका अंतिम संस्कार किया गया। आपको बता दें, लगातार श्रावस्ती जनपद में सड़क हादसे सामने आ रहे हैं। लोगों की छोटी छोटी लापरवाही कई बार लोगों को अस्पताल तक पहुंचाती है तो कई लोग शमशान तक भी पहुंच जाते हैं। इकौना इलाके के कंजड़वा की ये तस्वीरें हैं, जहां पर लोगों का जमावड़ा लगा रहा। लोगों ने अंतिम दर्शन में पहुंचकर उन्हें अंतिम विदाई दी। इकौना इलाके के कंजड़वा का ये पूरा मामला है, जहां पर 35 वर्षीय इंद्रराज यादव हमेशा के लिए यह दुनिया छोड़कर अलविदा बोल गए।